कि हम लोग अभी बाड़ी जा रहे हैं सब जिलाने के लिए अभी रास्ता देखिए मामी जा रही आगे आगे जा रहे हैं अभी लगाये हैं यहों भी लगाये हैं देखिए जाने के सब देता है बगीचा है देखिए यहाला सरसो आ गेहों का खेती होता है है बीच में आम पेड़ सब भी है इसलिए गेहों हो रहा है इसलिए बड़ा होगा उसमें यहां खेती नहीं होगा इसलिए पानी आता है इसमें से पानी आता है सबको बताने के लिए देखिए है चोटा चोटा गेहों है अभी ज्यादा बड़ा नहीं हुआ है इसलिए दूर तक लगाया हुआ है इसलिए पुरा आस्ता पुरा तो नाज वह लोकते हैं हो जीचा है मैं में पहुंच गई है आलू कोड़ने के लिए तब अधि तबादा सबजी ले जाएंगे पेर लगाये है हां तो थोड़ा देखिए पूरा आम बगीचा इधर भी है देखिए पूरा बगीचा है लोटर भी और थे निकलर है दुए देखिए मामी उनकाब रही है । अदर कोड रही है जो पूरा दी कोड़ निकल रहा है दिखिए तो मामी उन्धर कोड़ रही है इस तरह से आलू है खेती किया जाता है ते राहार का पेड़ देखिए कितना अच्छा दिख रहा है फूल दिया है सब में अन्हार भी है यहां पानी आता है देम से इसे पटाने के लिए हम लोग का हो गया अलू कोड लिए हम लोग जा रहे हैं घर आपको को दिखा रहे हैं घर ली खेती किया है कि यहां को खेती देखिए इस तो पुरा आम का पेड़ देखिए लोग कितना आम का पेड़ है सब जगां का ही बगान है इधर कि दोस्तों हम लोग घर जा रहे हैं कि यहां बड़ा तलाब है देखिए तलाब के किनारे भी इतना आम का बगान है यह बहुत पानी है कि रहा का पेड़ भी लगा हुआ है साइड सेट में यहां बहुत खेती होता है तो अ यह जा रहा हुआ हैस्साम कि यह बाiert है हम लोगह भी जा रहे हुआ है जाने लोगा सब को ही ला रहा है है में लेगे葉 साम हो गया है थिसन और यहां कि रिखेता सब बाहर है कि लाय कुषस्टेनठाप पार कि करता तंस अुठ कि दोस्तो रोट किनारह में इहां BE खीटि किया जाता है जहां देखेगा है महां सबतर खेटि होता है देखे यहाहां भी नाहर का पानी आता है नाहर इधर भी है देम का पानी से ग्रेम का पाने से खेती होता है, तोस्तों आज का वीडियो यह समाप्त करते हैं, फिर मिलते हैं काल का वीडियो में